आगे बढ़ेंगे अर्विन नेताम का न्यूस 24 मद्वदेश 36 गर पर बड़ा बयान सामने आया है आदिवासियों के खिलाफ काम कर रहे है बगहिल सरकार और प्रदेश नेत्रतव के असयोग रवये के कारण निराशा हुई है मजबूरी में लड़ना चा रहे हैं विधाल सभा की चुनाव और कॉंग्रेस से इस्तिफा दे चुके हैं वरिष्ट नेता अर्विन नेताम प्रदेश के बड़े आदिवासी नेता हैं अर्विन नेताम एक कहीन बड़ा जटका कॉंग्रेस को लगा है अर्विन नेताम का कहना है कि आदिवासियों के खिलाफ काम कर रही है सरकार और इसी के चलते उन्होंने अपना रेजिग्रेशन बेजा है समाज के जो अधिकार था उसको खतम कर दिया पिछले साल नियम बना करके तो अब चिंता का ये विशाय हो गया कि आदिवासियों समाद जिन्दा रहेगा के नहीं रहेगा ये सबसे बड़ी समस्या है अगर इस सरकार हमारी हीतों की रक्षा ठीक से करती तो काहे को लड़ते भाई इन लोग दो मजबूर कर दिया अब मजबूरी में लड़ रहे हैं और समाजिक मुद्दों को लेकि लड़ेंगे हमारे कोई राजनितिक मुद्दा नहीं है हम उनको मदद करेंगे तो वहीं अर्विन नेताम के इस्तिफे पर सीम ने तंसकसा है इस्तिफा देने में बहुत देर कर दिया है पार्टी विरुधी गति वीदियो में नेताम शामिल किया और कितनी बार दल बदल चुके है नेताम और बीजिपी के इशारों पर चल रहे थे नेताम यह कहना है सी के कांद परफर कशे कि face x Sparkas why इस्तीफा देने में बहुत देर कर दिया हैं कि व相 बहुत देर कर दिया हूं वह तो भानुप्रताप पूर सिनॉम में खड़ा कर लिये थे तो वैसे भी जो आज में पार्टी खिलाप में काम करता है वैसे अपने अपने इस्कातिस हो जाता है इस्तिपादेनी जरुती में थी उसके पहले ही पार्टी विरोजी गजी में वो सन जुँत हमको मालूम है उनकी बैटके भी हो रही है और लगातार वह और उनकी गत्विधी उस प्रकार से रही है लेकिन वरस्टाइब को ध्यान में रखते उसे निश्कासन के करवाई पार्टी ने नहीं किया लेकिन वह कितने बार बदल चुके लिए पहले निकाल देते तभी तक हो सकता है एक और दल बदलने की सितिया आजाती है